ओम स्री गनेशाय नमदोस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 31 अक्टूबर गुरुवार की रासी फल के बारे में कि यह दिन तुला रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तोला राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजेटिव रहने वाला है दोस्तो आपके लिए आज काम्याबी प्राप्त होनी की संभवना अच्छी बन रही है संतान पक्षशे संतुष्टी आज आपको प्राप्त हो सकती है समय के नुशार संतान का शयोग भी आज आपको प्राप्त हो सकता है संतान के कुरिया कलापो तथा घर परिवार की आवश्यक्ताओं पर आज आप खरे उतरने का प्रियास करें दोस्तो आपके संचार कोशल और संबंदों में विस्तार होगा और आप प्रकर्टी और जीवन से आज बहुत कुछ सीखेंगे दोस्तो आज आपके कुछ नए दोस्त भी बनेंगे आप भविश्य हितू अनेको योजनाएं आज बनाएंगे जिसमें आपको सफलता प्राप्त होगी और लंबे समय से अठकी हुई आपकी अनेको एक्छाओं की आज पूर्ती होगी ज़स्तो साथिसाथ आज आपके लिए दूर की यत्राएं भी होगी जो आपके लिए अती लावकारी सिद्ध होंगी और उनके दोवरा आपको अच्छा धनलाब भी होगा और साथिसाथ आपके मान सम्मान में भी वरती होगी मल्टी लेशनल कंपनियों में कार्य करने वाले लोगों के लिए आज का समय बहुती अच्छा रहेगा आपकी अनेक महत्व कांच्छाओं के आज पूर्ण होने की संभावना हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो पड़ाई लिखाई से संबंदित आज आपको अच्छे सफलता प्राप्त हो सकती हैं भूमी वाहन इत्यादी का भी आज आपके लिए योग बन रहा हैं अपने जन्म पूजा करने के साथ साथ अपने आप पर भरोसा जादा करें दोस्तो राजनीतिक लाब प्राप्ति के भी दरश्टी से इस्थितियां आज काफी आपके लिए अनुकूल हैं साथ ही साथ संतान के प्रती आपका वहवार काफी अच्छा रहेगा और संतान की प्रगर्ती से आप काफी संतुष्ट होंगे विध्यारतियों को उनके प्रिणावों में आज सफलता प्राप्त होगी और उन्होंने जिस दिन के लिए महनत की थी वह महनत कामियाब हो जाएगी साथी साथ आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिल्चस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवर्तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी एक्छा आपको सयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों मित्र भाई बंदू इत्यादी के साथ भेतर संबंद हो सकते हैं जिससे कामकाज के साथ साथ घर परिवार में भी एक दूसरी के प्रती काफी अच्छी संभावना उत्पन हो सकती हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता हैं दोस्तों किसी भी प्रकार के वित्ते निवेश के लिए आज बहुती सोच समझ कर आगे बढ़ें यदि इस च्छेतर के जानकार या विसे सग् लेकर ही कोई कारे करेंगे तो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा दोस्तों आज का दिन आपके लिए किसी अंजान तनाव पूर्ण इस्थिती उत्पन कर सकता हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साथी साथ आपको अपने करे छित्र में थोड़ा ध्यान देनी के आप पूरी इमयंदारी से करें किसी को भी ऐसा मौका ना दें जिससे आपको कोई परिसानी उठानी पड़ें जैंदोस्तों आफिस अत्वा कारयाले में अपने सेह कर्मियों पर भरोसा ना करें तो कि यदि आप ऐसा करते हैं तो वहें आपके भरोसे का नाजाय ये फायद उठाना पड़ सकता है सावधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों आपका जीवन साथी आपको आपके प्रतेक कारे में समर्थ हंदेगा और समय आने पर आपकी साहिता भी अवश्य करेगा इसके परिणाम से रूप आपक वहवाईक जीवन काफी अच्छा रहेगा जीवन साती के साथ मदूर संबंद होने की भी संभावना बढ़ सकती है तथा आवश्यक्ता अनुसार हर जगा जीवन साती का भी शयुग आपको प्राप्त होगा इसलिए जीवन साती के साथ मदूर संबंद बनाए रखना आपक को यह बात का विध्यान रखना चाहिए कि प्यार और रिस्ते अपने पन इसने और प्यार से चलते हैं इसलिए किसी भी रिस्ते में अडियल रवया मत अपनाईए और हवा के रुक को देखते हुई कोई कारे कीजिए या दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए ब दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती सुव फल्दाई रहेगा वैपार धंदा आज अच्छा चलेगा और आर्थिक इस्तिती काफी मजबूत रहेगी आज आपके लिए आस्मिक धनलाब के भी अनेको योग बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा जी हा आप किसी मित्र के साथ कोई वैपार कर रहे हैं तो इस दोरान आपको अधिक लाब मिल सकता है नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला है विध्यारकियों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा है दोस्तो बात कर लेते हैं आज का आप पालन करें इसके लिए आप अपने खान पान पन ध्यान दें और साथ इसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वैयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशे शुपाय क्या है दोस्तो आज आप इश्नान आदी से निर्वत्र होने के बाद भगवान श्रीहरी विश्णुजी का दक्षणावरती संख में जल भरकर अभिशेक करें जा दोस्तो इस प्रकार अभिशेक करने से भगवान श्रीहरी विश्णुजी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को द दिछ ले जाएंगे दोस्तो भगवान श्रीहरी विश्णो जी का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्छे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैश्रीहरी विश्णो अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद